नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में synonyms से रिलेटेड एक Practice Set लिया है। इस Practice Set में 50 क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को ज़रूर बताना है कि आप लोगों ने 50 में से कितना स्कोर किया है। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। और मैं जिस दिन आपको वीडियो नहीं दे पाता हूं तो उसके लिए मैं पहले माफ़ी चाहता हूं, लेकिन मुझे इतना टाइम नहीं मिलता कि मैं आपको डेली वीडियो दे पाऊं, तो इस वजह से मैं जो है एक दिन आपको छोड़ के वीडियो देता हूं। जिस दिन मेरी वीडियो नहीं आती है तो उस दिन आप लोग जो है, जो आप लोग पिछला पढ़ चुके हैं तो उसको आप रिवाइज़ करिए। मतलब जो पहले मैं वीडियो डाल चुका हूं उनको आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। तो सारी वीडियो जो है आप रिवीजन किया करिए। तो क्योंकि आप एक बार पढ़ लेते हैं फिर उसके बाद जो है एक दो महीने बाद आपको ज़रूर रिवीजन करना चाहिए, नहीं तो आप भूल जाएंगे। तो यहाँ पे जो है आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, मैं सारी वीडियो दिया हूँ, प्लेलिस्ट बनाया हूँ, तो आप लोग ज़रूर उसको रिवीजन ज़रूर करते रहिए। हर हफ्ते में एक वीडियो का, जैसे आपने एक हफ्ते पहले कोई वीडियो देखी तो उसका एक हफ्ते बाद आप लोग ज़रूर रिवीजन किया करिए, जिससे कि आपका जो है आप वीडियो देखने से मतलब आप कोई चीज़ देखेंगे वो जल्दी आपको याद होगी। आप पढ़ने चलेंगे ना कि कोई भी चीज़ आप पढ़ेंगे तो जल्दी याद नहीं होगी, लेकिन अगर आप एक चीज़ एक बार देख लेंगे, उसको सुन लेंगे तो एक बार में आपको याद हो जाएगी। तो आप लोग जो है जिस दिन वीडियो मेरी नहीं आती है तो उस दिन आप लोग जो है प्लेलिस्ट में जाके कोई ना कोई वीडियो रिवीज रिवीजन के तौर पे आप लोग उसको सॉल्व करिए, क्योंकि मैंने सारे जो जितनी भी वीडियो है मेरी सारी Practice Set पे हैं आधारित, तो आप लोगों को जो है प्रैक्टिस उसमें करनी है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, इसमें लिखा है हॉरेंडस। तो हॉरेंडस को आप लोग कैसे इसका जो है आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो हॉरेंडस को आप जो हॉरर से इसको रिलेट करिए, हॉरेंडस को हॉरर से रिलेट करिए। हॉरर मतलब होता है भयानक, तो हॉरेंडस का भी मतलब होता है खराब या फिर भयानक। तो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन में जो दिया है वेरी ह्यूज, तो वेरी ह्यूज मतलब होता है बहुत बड़ा, तो ये तो इसका हो नहीं सकता है। और ऑप्शन बी में जो दिया है ग्रेटली अनप्लीजेंट, तो ग्रेटली अनप्लीजेंट भी मतलब होता है या ख़राब या फिर भयानक, तो इसका आंसर हमारा बी ऑप्शन हो सकता है। और ऑप्शन आगे चेक कर लेते हैं। और सी ऑप्शन में जो दिया है माइल्डली सिंसियर, तो माइल्डली सिंसियर होता है ईमानदार, तो ये भी हमारा नहीं हो सकता है। और ऑप्शन डी में दिया है मोस्ट प्लीजेंट, तो ये भी हमारा नहीं हो सकता है। तो मोस्ट प्लीजेंट होता है बहुत अच्छा, तो बहुत सुखद, तो यहाँ पे जो है अनप्लीजेंट होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो है हॉरेंडस का मतलब हुआ है ख़राब या फिर भयानक, तो हॉरर से मैंने रिलेट किया है, जिसका इसका एक सिनोनिम और हो जाएगा कि टेरिबल मतलब भयानक। तो यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर वन का। हॉरेंडस, हॉरर से याद रखिए आप लोग, जो है भयानक या फिर ख़राब, तो ग्रेटली अनप्लीजेंट मतलब बहुत ख़राब भयानक, तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू जो है ऑथेंटिक। ऑथेंटिक मतलब होता है रियल, जेन्युइन, विश्वसनीय। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा, रियल या फिर जेन्युइन मतलब विश्वसनीय या फिर वास्तविक। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में जो दिया है एडमायरेबल, एडमायरेबल होता है कि प्रशंसनीय, सराहनीय। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा जेन्युइन। यहाँ पे ऑथेंटिक मतलब रियल, जेन्युइन, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो सी में दिया है एडजस्टेबल, एडजस्टेबल होता है जिसे क्रमबद्ध किया जा सके, जिसको क्रम से लगाया जा सके, तो उसको कहते हैं एडजस्टेबल, मतलब जिसको एडजस्ट किया जा सके। और नन ऑफ these का कोई मतलब नहीं, तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है रेक्टिफाई। रेक्टिफाई होता है मतलब सुधारना, तो इसका आप लोग पहले सोच लीजिए। तो रेक्टिफाई मतलब होता है सुधारना, तो यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा, ये करेक्ट इसका आंसर जो है करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन ए। तो यहाँ पे जो है करेक्ट का मतलब भी होता है रेक्टिफाई मतलब सुधारना, और करेक्ट भी मतलब होता है सुधारना। और ऑप्शन जो बी में दिया है ऑल्टर, ऑल्टर मतलब होता है बदलना। और ऑप्शन जो सी में दिया है इरेज, इरेज मतलब होता है मिटाना। और ऑप्शन डी में जो दिया है कंटिन्यू मतलब जारी रखना। तो इसका रेक्टिफाई का हो जाएगा करेक्ट इसका आंसर ऑप्शन ए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है मिरेकुलस। मिरेकुलस का आपको जो है synonyms बताना है। तो मिरेकुलस का मतलब होता है अद्भुत, अद्भुत इसका मतलब होता है, तो आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका अमेजिंग इसका करेक्ट हो जाएगा। मिरेकुलस का जो करेक्ट हो जाएगा synonyms ये हो जाएगा अमेजिंग। तो यहाँ पे जो है अद्भुत इसका मतलब हो जाएगा। और ऑप्शन ए में जो दिया है, ऑप्शन ए में दिया है मिस्टीरियस, मिस्टीरियस मतलब होता है रहस्यमय। और ऑप्शन जो दिया है बी में सडन, ऑप्शन जो बी में दिया है सडन मतलब होता है अचानक। और ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा अमेजिंग मतलब अद्भुत और मिरेकुलस, ये दोनों अपने आप में जो है synonyms हैं। और ऑप्शन जो डी में दिया है अनएक्सपेक्टेड, अनएक्सपेक्टेड मतलब होता है कि अचानक। तो यहाँ पे इसका right option option C correct हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव वारंटी। तो इसमें जो वारंटी लिखा है तो वारंटी का इसका करेक्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा गारंटी। तो वारंटी का जो करेक्ट synonyms हो जाएगा ये हो जाएगा गारंटी। और ऑप्शन जो ए में दिया है थ्री एट, थ्री एट का मतलब होता है धमकी। और ऑप्शन सी में दिया है ऑर्डर फॉर अरेस्ट मतलब गिरफ्तारी का जो आदेश होता है, तो इसको कहते हैं ऑर्डर फॉर अरेस्ट। और इशू मतलब मुद्दा या फिर मसला या फिर विवाद, तो ये इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वारंटी का गारंटी इसका करेक्ट हो जाएगा। आप लोग स्पेलिंग देख लीजिए गारंटी की, तो ये स्पेलिंग जो है स्पेलिंग एरर में पूछी जाती है, तो आप लोग देख लीजिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है नेब। तो नेब का आपको मतलब बताना है, तो नेब का मतलब होता है दुष्ट, धूर्त, तो इसका आप लोग पहले सोच लीजिए।
तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये ऑप्शन इसका जो है डी करेक्ट हो जाएगा, स्काउंड्रेल इसका करेक्ट हो जाएगा। स्काउंड्रेल मतलब होता है दुष्ट या फिर बुरा, और नेब का भी मतलब होता है दुष्ट या फिर धूत या फिर जो है बुरा। तो यहाँ पे जो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा नेब का, ये हो जाएगा ऑप्शन डी स्काउंड्रेल इसका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन ए में जो दिया है, ऑप्शन ए में दिया है एम्परर, एम्परर मतलब होता है सम्राट। और ऑप्शन बी में जो दिया है इंचेंटर, इंचेंटर मतलब जादूगर। और ऑप्शन जो सी में दिया है सोल्जर मतलब फौजी। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा नेव का, ये हो जाएगा स्काउंड्रेल। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो सेवन है, क्वेश्चन नंबर सेवन जो दिया है प्रोडिगल, प्रोडिगल मतलब होता है कि खर्चीला, उड़ाऊ। प्रोडि प्रोडिगल मतलब होता है खर्चीला या फिर उड़ाऊ। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा वेस्टफुल। तो वेस्टफुल इसका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन इसका डी करेक्ट करेक्ट हो जाएगा। प्रोडिगल का जो करेक्ट हो जाएगा ये हो जाएगा वेस्टफुल मतलब खर्चीला, उड़ाऊ। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। और ऑप्शन जो ए में दिया है ह्यूज, ह्यूज मतलब होता है विशाल या फिर बड़ा। और ऑप्शन जो बी में दिया है प्रोडिजियस, प्रोडिजियस मतलब होता है विचित्र या फिर बहुत बड़ा। और ऑप्शन जो सी में दिया है इनोमस, इनोमस का मतलब होता है विशाल या फिर बहुत बड़ा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट जो है इम्पोस्ट, इम्पोस्ट मतलब होता है कर, जिसको हम टैक्स बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका जो हो जाएगा राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन जो ए में दिया है फर्टिलाइज़र मतलब इसका होता है उर्वरक या फिर खाद। और ऑप्शन जो दिया है बी में डिस्पैच, डिस्पैच मतलब होता है जिसको हम लोग जैसे कोई सामान को पूछता है कोई डिस्पैच कर दिया है तो मतलब भेज दिया है, तो मतलब डिस्पैच मतलब भेजना। और ऑप्शन जो दिया है पोस्टेज, पोस्टेज मतलब होता है डाक या फिर संदेश भेजना। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इम्पोस्ट का मतलब कर मतलब टैक्स इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, इसमें आपको कोर्स का मतलब बताना है। कोर्स का मतलब क्या होता है? खुरदरा। तो कोर्स का मतलब होता है खुरदरा। अब मैंने बता दिया है, तो इसका राइट ऑप्शन जो है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कोर्स, कोर्स का मतलब होता है खुरदरा, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा रफ। तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो ए में दिया है एकेडमिक, एकेडमिक होता है शैक्षिक या फिर विद्या संबंधी होता है। और ऑप्शन जो दिया है बी में ग्रेन मतलब अनाज। और ऑप्शन डी में जो दिया है ट्रेनिंग मतलब प्रशिक्षण। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कोर्स का ये हो जाएगा रफ मतलब खुरदरा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन फोरगो। तो फोरगो का इसका मतलब बताना है। इसका मतलब होता है त्यागना या फिर छोड़ देना। तो फोरगो का मतलब होता है त्यागना या फिर छोड़ देना। तो इसका आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा, रिनाउंस इसका करेक्ट हो जाएगा। रिनाउंस का भी मतलब होता है त्यागना या फिर छोड़ना। तो यहाँ पे इसका जो है फोरगो का जो हो जाएगा ये हो जाएगा रिनाउंस, मतलब त्यागना या फिर छोड़ देना। और इसमें जो ऑप्शन में बी में दिया है, ऑप्शन बी में जो दिया है डिसोन, डिसोन मतलब होता है अस्वीकार करना। और ऑप्शन जो दिया है सी में ये दिया है लीव, मतलब कि अवकाश या फिर छुट्टी। और ऑप्शन जो डी में दिया है, जो ऑप्शन डी में दिया है अक्यूमुलेट, अक्यूमुलेट मतलब होता है जमा करना या फिर संग्रह करना। तो अक्यूमुलेट मतलब होता है जमा करना या फिर संग्रह करना। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा फोरगो का ये हो जाएगा रिनाउंस, तो मतलब हो जाएगा त्यागना या फिर छोड़ देना। ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, रेसिपिएंट्स। तो रेसिपिएंट्स मतलब क्या होता है कि जो प्राप्तकर्ता होता है उसको हम कहते हैं रेसिपिएंट्स। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसमें जो है रिसीवर्स इसका करेक्ट हो जाएगा। इसका भी मतलब जो होता है प्राप्तकर्ता या फिर प्राप्तिकर्ता। तो यहाँ पे जो है रेसिपिएंट्स का भी मतलब होता है प्राप्तकर्ता या फिर प्राप्तिकर्ता। तो यहाँ पे रिसीवर्स इसका करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो ए में दिया है क्रिएटर्स, तो ये होता है रचनाकार। और ऑप्शन जो दिया है डोनर्स मतलब कि दाता, या फिर ऑप्शन जो डी में दिया है इंस्टिगेटर्स, इंस्टिगेटर्स होता है कि भड़काने वाला जो व्यक्ति होता है जो भड़काता है। तो जब दो पक्षों में लड़ाई हो रही होती है तो तीसरा जो है भड़काने का काम करता है, जिसको हम कहते हैं इंस्टिगेटर्स। तो इसमें जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जो है रेसिपिएंट्स का मतलब होता है कि प्राप्तिकर्ता और या फिर प्राप्तकर्ता, तो यहाँ पे रिसीवर्स इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है फ्रंटियर। फ्रंटियर का मतलब क्या होता है? तो फ्रंटियर मतलब होता है सीमांत या फिर सरहद। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा बाउंड्री। तो यहाँ पे जो है जो है फ्रंटियर का जो मतलब होता है ये होता है सरहद या फिर जो है बाउंड्री, सीमा या फिर सीमांत। तो यहाँ पे बाउंड्री इसका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन जो है इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ये सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो दिया है ए में जो एज दिया है, एज का मतलब होता है किनारा। और ऑप्शन जो बी में दिया है लैंडमार्क, इसका मतलब होता है सीमा चिन्ह। और ऑप्शन जो डी में दिया है कॉर्नर, तो इसका होता है नुक्कड़ का, तो मतलब नुक्कड़। तो कॉर्नर जैसे आपने देखा होगा जो प्लॉट होते हैं, जैसे ये जो है गली है, यहाँ पे जो है जो प्लाट होता है तो ये कॉर्नर का प्लाट होता है, मतलब कि नुक्कड़ वाला। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा फ्रंटियर का ये हो जाएगा बाउंड्री। तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है राउट। तो राउट का मतलब होता है घोर पराजय, मतलब पराजय इसका मतलब होता है। तो यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा डिफीट इसका करेक्ट हो जाएगा।
और ऑप्शन जो ए में दिया है डेथ मतलब मृत्यु, ऑप्शन जो दिया है सी में लॉस मतलब हानि, ऑप्शन डी में जो दिया है क्रैश मतलब कि दुर्घटना या फिर धमाका। तो इसमें जो है राउट का जो हो जाएगा ये पराजय हो जाएगा, मतलब डिफीट। ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है इसमें दिया है इरप्रोचेबल। इरप्रोचेबल, तो यहाँ पे इरप्रोचेबल का मतलब होता है कि जिसे अंदर कोई, मतलब जिसके अंदर कोई गलती ना हो, जिसके अंदर कोई गलती ना हो उसको कहते हैं इरप्रोचेबल। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा फॉल्टलेस। इसका जो करेक्ट हो जाएगा ये हो जाएगा फॉल्टलेस। तो यहाँ पे जो है इसके जिसके अंदर कोई गलती ना हो, जो बेकसूर हो, उसको कहते हैं हम क्या कहते हैं इरप्रोचेबल। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो ए में दिया है रिमार्केबल, रिमार्केबल होता है कि उल्लेखनीय या फिर अद्भुत। और ऑप्शन जो दिया है बी में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होता है असाधारण। और ऑप्शन जो दिया है डी में इमेंस मतलब अत्यधिक। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टीन है, इसमें आपको जो है फेलिसिटी का मतलब बताना है। तो फेलिसिटी मतलब होता है कि परम सुख, मतलब इसका मतलब जो होता है सुख होता है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ब्लिस, इसका करेक्ट हो जाएगा। ब्लिस का भी मतलब होता है परम आनंद, परम आनंद या फिर परमानंद या फिर परम सुख। तो परम आनंद, तो यहाँ पे ब्लिस इसका करेक्ट हो जाएगा। जो जो लिखा है फेलिसिटी, फेलिसिटी मतलब होता है परम सुख, मतलब बहुत ज़्यादा सुख। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ब्लिस मतलब कि परम आनंद। ऑप्शन जो दिया है, ऑप्शन जो ए में दिया है प्रॉस्पेरिटी मतलब होता है समृद्धि या फिर सफलता। और ऑप्शन जो बी में दिया है ऑनेस्टी मतलब ईमानदारी। और ऑप्शन जो डी में दिया है सोरो मतलब दुख। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा फेलिसिटी का ये ब्लिस इसका करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि परम आनंद या फिर परम सुख। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जुडिशियस का मतलब बताना है। तो जुडिशियस का मतलब होता है समझदार। तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो जुडिशियस का इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा सेंसिबल। तो सेंसिबल का मतलब होता है समझदार। तो यहाँ पे जुडिशियस का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सेंसिबल इसका करेक्ट हो जाएगा, मतलब समझदार। और ऑप्शन जो ए में दिया है, ऑप्शन जो ए में दिया है बाइज्ड, तो बाइज्ड मतलब होता है झुका हुआ। तो बाइज्ड मतलब होता है झुका हुआ, तो यहाँ पे इसका जो मतलब हो जाएगा। और ऑप्शन जो सी में दिया है एग्जैक्ट मतलब कि सटीक। और ऑप्शन जो डी में दिया है ऑनेस्ट मतलब ईमानदार। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा जुडिशियस का ये हो जाएगा सेंसिबल मतलब समझदार।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्वेश्चन नंबर जो सेवनटीन में दिया है ट्रांसपायर्ड। तो ट्रांसपायर्ड का मतलब होता है क्या? तो इसका मतलब होता है घटित होना। तो ट्रांसपायर्ड का मतलब होता है घटित होना। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा हैपेंड। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा हैपेंड, इसका करेक्ट हो जाएगा। इसका भी मतलब होता है घटित होना। और ऑप्शन जो ए में दिया है, जो ऑप्शन ए में दिया है वॉज कम्युनिकेटेड, मतलब होता है कि सूचित किया गया या फिर सूचित करना। और ऑप्शन जो दिया है बी में वॉज डिस्कस्ड, मतलब कि चर्चा करना। और ऑप्शन जो दिया है डी में, ऑप्शन जो डी में दिया है कंस्पायर्ड, मतलब होता है साजिश। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ट्रांसपायर्ड का मतलब जो हो जाएगा घटित होना। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा हैपेंड, इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, इसमें आपको ऑब्स्टिनेट का मतलब बताना है। तो ऑब्स्टिनेट का मतलब होता है जिद्दी, जो मतलब अड़ जाना, जिद्दी या फिर अड़ जाना। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन जो ए में दिया है फुलिश, मतलब होता है मूर्ख, तो ये हो नहीं सकता है। और ऑप्शन जो बी में दिया है अनयील्डिंग, अनयील्डिंग मतलब होता है कि अड़ जाना या फिर जिद्दी। तो यहाँ पे इसका जो है ऑब्स्टिनेट का करेक्ट हो जाएगा अनयील्डिंग, मतलब कि जिद्दी या फिर अड़ जाना। तो इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा। और ऑप्शन जो दिया है सी में अनरीजनेबल, मतलब कि इसका मतलब होता है अनुचित। और ऑप्शन जो डी में दिया है मिसचीवियस, मतलब मिसचीवियस होता है शरारती। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो नाइनटीन है, इसमें आपको सनड्राई का मतलब बताना है। तो सनड्राई का मतलब जो होता है ये होता है विविध, विविध इसका मतलब होता है। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वेरियस, इसका करेक्ट हो जाएगा। वेरियस का भी मतलब होता है विविध। तो यहाँ पे इसका जो है राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। और काउंटलेस मतलब होता है जो ऑप्शन ए में दिया है काउंटलेस मतलब अनगिनत। और ऑप्शन जो सी में दिया है सर्टेन मतलब कि निश्चित। और ऑप्शन डी में जो दिया है सेवरल मतलब अनेक। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सन ड्राई का ये हो जाएगा वेरियस, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो है मीनियल। तो मीनियल का मतलब क्या होता है? तो मीनियल का मतलब होता है कि सेवक या फिर नौकर, नौकर चाकर। तो यहाँ पे जो है मीनियल का हो जाएगा सेवक। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा लॉली। तो यहाँ पे इसका लॉली का ये मतलब होता है सेवक या फिर नौकर चाकर। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। और ऑप्शन जो दिया है बी में टफ, टफ मतलब होता है कठोर। और ऑप्शन डी में जो दिया है डेंजरस, सॉरी ऑप्शन जो सी में दिया है डेंजरस, इसका मतलब होता है खतरनाक। और ऑप्शन जो डी में दिया है लो पेड, लो पेड मतलब होता है बेचारा या फिर दरिद्र। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, इसमें दिया है इम्पेटस। तो इम्पेटस मतलब होता है कि प्रवर्तक बल, तो मतलब ड्राइविंग फोर्स। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा। प्रवर्तक बल क्या होता है, तो कोई ऐसा फोर्स या फिर कोई ऐसी एनर्जी जिसको लगाने से बॉडी जो है मोशन में शुरू हो जाए, तो यहाँ पे उसको कहते हैं ड्राइविंग फोर्स, मतलब इम्पेटस। इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो ए में दिया है फाइनेंशियल सपोर्ट, मतलब वित्तीय सहायता। और ऑप्शन जो दिया है बी में, ऑप्शन जो बी में दिया है एक्सेलरेटेड ग्रोथ, मतलब कि त्वरित विकास। ऑप्शन जो दिया है सी में रिटार्टेड ग्रोथ, तो इसमें दिया है मंद वृद्धि। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। इम्पेटस का मतलब हो जाएगा जो प्रवर्तक बल होता है, जिसको ड्राइविंग फोर्स कहते हैं। ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, emulate. Emulate मतलब होता है कि टू फॉलो। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, फॉलो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एम्यूलेट मतलब होता है टू फॉलो। और ऑप्शन जो दिया है प्रेज मतलब प्रशंसा। ऑप्शन जो दिया है फाइंड आउट, तो यहाँ पे होता है पता लगाना या फिर तलाशना। और ऑप्शन जो दिया है डी में एसिस, एसिस मतलब होता है आंकना या फिर आकलन। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा एम्यूलेट का मतलब जो होता है टू फॉलो। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी थर्ड है, ट्वेंटी थर्ड में जो है बोस्ट दिया है। तो बोस्ट का मतलब जो होता है ये होता है डींग मारना। इसका मतलब जो होता है ये होता है डींग मारना। तो यहाँ पे डींग मारना किस ऑप्शन से सेटिस्फाई हो रहा है, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ब्रेक। तो ब्रेक का भी मतलब जो होता है ये होता है डींग मारना। तो यहाँ पे जो है बोस्ट का हो जाएगा ब्रेक, ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा। इन दोनों का जो मतलब होता है डींग मारना। और ऑप्शन जो दिया है क्राई मतलब कि रोना, और एब्यूज़ दिया है इसका मतलब होता है गाली देना, और हेट मतलब घृणा। ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो है इसमें जो दिया है मास मर्डर। तो मास मर्डर होता है सामूहिक हत्या, मतलब कि सामूहिक हत्या मतलब पूरी जाति की हत्या कर दी जाए या फिर पूरे घर की हत्या कर दी जाए तो उसको कहते हैं मास मर्डर। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा जेनोसाइड इसका करेक्ट हो जाएगा। जेनोसाइड का मतलब जो होता है नरसंहार, नरसंहार होता है मतलब जहाँ सब लोगों को ख़त्म कर दिया जाए। और ऑप्शन जो दिया है पेट्रीसाइड मतलब होता है पिता की हत्या, एक ऐसा आदमी जो अपने पिता की हत्या कर दे तो उसको कहते हैं पेट्रीसाइड। और ऑप्शन जो दिया है बी में फ्रेट्रीसाइड, फ्रेट्रीसाइड होता है कि कोई एक ऐसा आदमी जो अपने भा, सगे भाई की हत्या कर दे तो उस व्यक्ति को हम कहते हैं फ्रेट्रीसाइड। और ऑप्शन जो सी में दिया है रेजिसाइड मतलब जो राजा की हत्या कर दे तो उस पर्सन को हम कहते हैं रेजिसाइड। और जो पूरे जा, पूरी जाति को ख़त्म कर दे तो उसको कहते हैं जेनोसाइड मतलब कि जो है नरसंहार या फिर सामूहिक हत्या। ऑप्शन इसका जो है डी करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, इसमें दिया है एक्सीक्यूशनर। एक्सीक्यूशनर मतलब होता है जल्लाद। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा। One who inflicts capital punishment मतलब जो मृत्यु दंड देता है उसको हम कहते हैं जल्लाद और इंग्लिश में कहते हैं एक्सीक्यूशनर। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। और ऑप्शन जो ए में दिया है एग्जीक्यूटिव इंजीनियर मतलब जिसको कार्यपालक इंजीनियर कहते हैं। और ऑप्शन जो दिया है बी में एक्सप्लोरर मतलब कि खोजकर्ता। और ऑप्शन जो दिया है सी में एक्सपेरिमेंटर, एक्सपेरिमेंटर होता है कि जो प्रयोग करता होता है उसको कहते हैं। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा एक्सीक्यूशनर का ये हो जाएगा मतलब जल्लाद, one who inflicts capital punishment जो मृत्यु दंड देता है, इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो सिक्स है, इसमें जो दिया है मेडन स्पीच। तो मेडन स्पीच मतलब होता है जिसका फर्स्ट स्पीच। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा मेडन स्पीच का ही मतलब होता है फर्स्ट स्पीच मतलब पहला भाषण। तो इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा। और जो क्वेश्चन नंबर जो ऑप्शन ए में दिया है फेयरवेल स्पीच मतलब जो विदाई भाषण होता है उसको कहते हैं फेयरवेल स्पीच। और ऑप्शन जो दिया है शॉर्ट स्पीच मतलब कि संक्षिप्त भाषण। और ऑप्शन जो दिया है स्पीच अबाउट वुमेन मतलब महिलाओं के बारे में जो है भाषण। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा मेडन स्पीच का ये हो जाएगा फर्स्ट स्पीच। ऑप्शन इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन जो दिया है, इसमें जो दिया है इंटरफेयर। इंटरफेयर का मतलब जो होता है हस्तक्षेप। तो यहाँ पे जो है हस्तक्षेप या फिर दखल देना। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये मिडल इसका करेक्ट हो जाएगा। मिडल का भी मतलब होता है कि दखल देना या फिर हस्तक्षेप करना। तो यहाँ पे जो है इंटरफेयर का करेक्ट हो जाएगा मिडल। ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। हेल्प मतलब सहायता और ऑब्जेक्ट मतलब वस्तु और कॉपी मतलब नकल करना। तो इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी एट है, इसमें आपको टेडियस का मतलब बताना है। तो टेडियस का मतलब जो होता है थकाऊ या फिर सुस्त। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा डल इसका करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो ए में दिया है टायरसम मतलब कि थकाने वाला, जो थकाने वाला व्यक्ति होता है उसको कहते हैं टायरसम। और यहाँ पे जो ऑप्शन सी में दिया है इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग मतलब होता है दिलचस्प, जो है दिलचस्प। और ऑप्शन जो दिया है डी में एक्साइटिंग, एक्साइटिंग मतलब होता है उच्च जो है उत्तेजित करने वाला। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा टेडियस का ये हो जाएगा डल। तो यहाँ पे टीडीएस का जो मतलब हो जाएगा ये हो जाएगा थकाऊ या फिर सुस्त, यहाँ पे डल इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, इसमें दिया है मैग्निफिसेंट। तो मैग्निफिसेंट मतलब होता है उत्कृष्ट या फिर शानदार। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा स्प्लेंडेड। स्प्लेंडेड का भी मतलब होता है उत्कृष्ट या फिर शानदार। तो यहाँ पे मैग्निफिसेंट का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका जो है ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा स्प्लेंडेड। और ऑप्शन जो दिया है ऑप्शन ए में जो दिया है मैग्नेनिमस। मैग्नेनिमस का मतलब होता है उदार या फिर दानशील। और ऑप्शन जो दिया है बी में मोडेस्ट मतलब होता है साधारण, शुद्ध या फिर नरम। और ऑप्शन जो दिया है जेनरस मतलब होता है उदार या फिर दानशील। तो ऑप्शन इसका जो है, जो मैग्निफिसेंट दिया है, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, जिसका मतलब होता है शानदार या फिर उत्कृष्ट, स्प्लेंडेड इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, स्पिरिटेड। स्पिरिटेड मतलब होता है कि कि साहसी या फिर उत्साही। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इंथुजियास्टिक इसका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन ए में दिया है हीटेड मतलब कि गर्म, और ऑप्शन बी में दिया है ड्रंक मतलब शराबी, और ऑप्शन जो डी में दिया है पोजेस्ड, पोजेस्ड मतलब होता है किसी के अंडर में या फिर अधीन। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये स्पिरिटेड का इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इंथुजियास्टिक इसका करेक्ट हो जाएगा, जिसका मतलब होता है उत्साही या फिर साहसी। ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ग्लूमी। तो ग्लूमी का जो मतलब होता है ये होता है उदास। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा मोरोस इसका करेक्ट हो जाएगा। मोरोस का भी मतलब होता है उदास। तो यहाँ पे ग्लूमी का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा मोरोस, इसका भी मतलब होता है उदास। और ऑप्शन जो दिया है ए में ये दिया है मिस्टी, तो मिस्टी मतलब होता है धुंधला। और ऑप्शन जो दिया है, ऑप्शन जो सी में दिया है मरकी, तो मरकी का मतलब होता है फीका या फिर धुंधला। और ऑप्शन जो दिया है सेडोई, सेडोई का मतलब होता है छायादार। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ग्लूमी का ये हो जाएगा, जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मोरोस इसका करेक्ट हो जाएगा, जिसका मतलब होता है उदास। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो थर्टी टू है, इसमें जो दिया है ग्रम्बल, तो ग्रम्बल मतलब होता है कि बड़बड़ाना या फिर असंतोष प्रकट करना। तो यहाँ पे जो है असंतोष प्रकट करना ग्रम्बल का मतलब हो जाएगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा, टू कंप्लेन। टू कंप्लेन तो असंतोष प्रकट करना, इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। और ऑप्शन जो दिया है ए में टू स्कॉल्ड, टू स्कॉल्ड मतलब होता है डांटना। और ऑप्शन सी में जो दिया है टू शीर, टू शीर का मतलब होता है सच्चा या फिर वास्तविक या फिर रियल या फिर जेन्युइन। और ऑप्शन जो दिया है डी में टू फाइट, टू फाइट मतलब होता है लड़ाई करना। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ग्रम्बल का ये हो जाएगा टू कंप्लेन, असंतोष प्रकट करना या फिर बड़बड़ाना, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री जो है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री जो है क्रूड। तो इसमें आपको क्रूड का मतलब बताना है। तो इसका क्रूड का मतलब जो होता है ये होता है अशोभित, अशोभित। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा अनरिफाइंड, अनरिफाइंड इसका करेक्ट हो जाएगा अशुद्धिकृत। तो यहाँ पे जो है क्रूड का जो है अनरिफाइंड इसका करेक्ट हो जाएगा अशुद्धिकृत। और ऑप्शन जो दिया है क्रूअल, क्रूअल मतलब होता है निर्दयी। और ऑप्शन सी में जो दिया है रूड, रूड मतलब होता है अशिक्षित या फिर असभ्य। और ऑप्शन जो दिया है सेवेज मतलब होता है असभ्य। तो यहाँ पे जो है क्रूड का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा अनरिफाइंड। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, इसमें आपको हॉस्टाइल का सिनोनिम बताना है। तो हॉस्टाइल का मतलब जो होता है ये होता है विरोधी। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा एंटागोनिस्टिक। एंटागोनिस्टिक का भी मतलब होता है विरोधी और पुअर मतलब गरीब। और ऑप्शन जो दिया है सी में, ऑप्शन सी में जो दिया है डिलिंक्वेंट, डिलिंक्वेंट का मतलब जो होता है ये होता है अपराधी। और ऑप्शन जो दिया है रेटिसेंट, रेटिसेंट ऑप्शन जो डी में दिया है इसका मतलब होता है मौन रहने वाला। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा हॉस्टाइल का, जिसका मतलब होता है विरोधी, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा एंटागोनिस्टिक। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव जो है फ्रेंडली, तो फ्रेंडली मतलब होता है अनुकूल। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा एमिएबल। तो यहाँ इसका भी मतलब होता है सुशील या फिर सबका जो प्यारा होता है, जिसको अनुकूल में फ्रेंडली बोलते हैं, तो उसको कहते हैं एमिएबल। और ऑप्शन जो दिया है ए में, ऑप्शन जो ए में दिया है जेंटल, जेंटल मतलब होता है सज्जन, सुशील। और ऑप्शन जो दिया है, ऑप्शन जो यहाँ पे जो है ऑप्शन इसका ए भी करेक्ट हो सकता है फ्रेंडली का, जेंटल भी करेक्ट हो सकता है। और ऑप्शन जो है यहाँ पे अप्रोप्रिएट जो है एमिएबल है, जेंटल भी सही कर सकते हैं। और ऑप्शन जो सी में दिया है कंसिडरेट, कंसिडरेट मतलब होता है समझदार। और ऑप्शन जो दिया है इंडस्ट्रियस मतलब मेहनती, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा एमिएबल। अगर एमिएबल नहीं होता तो आप जेंटल को सही कर सकते हैं। तो यहाँ पे अप्रोप्रिएट जो है ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, इसमें आपको वेल का बताना है। तो वेल का इसमें जो है इसका मतलब जो होता है ये होता है ढक देना या फिर पर्दा करना या फिर छिपाना। तो यहाँ पे कंसील इसका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो ए में दिया है सेक्लूड, सेक्लूड मतलब होता है कि एकांत में रहना। और ऑप्शन जो दिया है बी में मौन, तो मौन का मतलब जो होता है ये होता है रोना या फिर विलाप करना। और ऑप्शन जो दिया है, ऑप्शन जो डी में दिया है रिपेंट, रिपेंट का मतलब होता है पछताना। तो यहाँ पे जो है वेल का इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कंसील इसका करेक्ट हो जाएगा, जिसका मतलब हो जाएगा छिपाना या फिर पर्दा करना। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, इसमें आपको वेल का बताना है। तो वेल का इसमें जो है इसका मतलब जो होता है ये होता है ढक देना या फिर पर्दा करना या फिर छिपाना। तो यहाँ पे कंसील इसका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो ए में दिया है सेक्लूड, सेक्लूड मतलब होता है कि एकांत में रहना। और ऑप्शन जो दिया है बी में मौन, तो मौन का मतलब जो होता है ये होता है रोना या फिर विलाप करना। और ऑप्शन जो दिया है, ऑप्शन जो डी में दिया है रिपेंट, रिपेंट का मतलब होता है पछताना। तो यहाँ पे जो है वेल का इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कंसील इसका करेक्ट हो जाएगा, जिसका मतलब हो जाएगा छिपाना या फिर पर्दा करना। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, इसमें आपको रिकरेंट का मतलब बताना है। तो रिकरेंट का मतलब जो हो जाएगा ये हो जाएगा आवर्ती या फिर बार बार होना। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा हैपनिंग रिपीटेडली, मतलब जो बार बार रिपीट हो। तो यहाँ पे जो है रिकरेंट का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा हैपनिंग रिपीटेडली। और ऑप्शन जो ए में दिया है, जो ऑप्शन ए में दिया है फ्लोइंग बैकवर्ड मतलब कि पीछे की ओर बहना। और ऑप्शन जो बी में दिया है हीलिंग क्विकली मतलब कि जल्दी ठीक होना। और ऑप्शन जो डी में दिया है टाइमली मतलब समय पर। तो यहाँ पे इसका रिकरेंट का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा हैपनिंग रिपीटेडली मतलब कि बार बार होना। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट जो है पेक्यूलियर। पेक्यूलियर का जो मतलब होता है ये होता है अजीब और गरीब। तो यहाँ पे अजीब, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा स्ट्रेंज इसका करेक्ट हो जाएगा, जिसका भी मतलब होता है अजीब। और ऑप्शन जो ए में दिया है सेम मतलब कि एक सा या फिर एक जैसा। और ऑप्शन सी में दिया है सरप्राइजिंग मतलब कि चौंका देने वाला। और ऑप्शन डी में जो दिया है टायरिंग, टायरिंग मतलब होता है थकाऊ। तो यहाँ पे पेक्यूलियर का इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा अजीब मतलब स्ट्रेंज। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, इसमें जो दिया है ये दिया है प्रॉस्पर। प्रॉस्पर मतलब होता है फलना, फलना। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा फलना या फिर संपत्ति प्राप्त करना। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा थ्री थ्राइव। तो यहाँ पे थ्राइव इसका करेक्ट हो जाएगा प्रॉस्पर का। तो इसका मतलब होता है फलना या फिर संपत्ति प्राप्त करना। और ऑप्शन जो दिया है चेरिश, चेरिश मतलब होता है दुलारना या फिर लाड़ प्यार करना। और ऑप्शन जो बी में दिया है प्रमोट, प्रमोट मतलब होता है बढ़ावा देना। और ऑप्शन डी में दिया है रिच मतलब धनी। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा प्रॉस्पर का ये हो जाएगा थ्राइव मतलब कि फलना या फिर संपत्ति प्राप्त करना। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, इमिनेंट। तो इमिनेंट मतलब क्या होता है? तो इमिनेंट का जो मतलब होता है ये होता है फेमस या फिर प्रसिद्ध, सुप्रसिद्ध। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा, इल्यूस्ट्रियस इसका करेक्ट हो जाएगा। इल्यूस्ट्रियस मतलब होता है प्रसिद्ध या फिर सुप्रसिद्ध, इसका मतलब हो जाएगा फेमस। तो इमिनेंट का राइट ऑप्शन ऑप्शन डी हो जाएगा, इल्यूस्ट्रियस मतलब होता है प्रसिद्ध या फिर सुप्रसिद्ध। और ऑप्शन जो दिया है कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट मतलब होता है आत्मविश्वासी। और ऑप्शन दिया है ऑथेंटिक, ऑथेंटिक मतलब होता है रियल, जेन्युइन, वास्तविक। और ऑप्शन जो दिया है, ऑप्शन जो सी में दिया है इंजीनियस, इंजीनियस मतलब होता है इंजीनियस, इंजीनियस मतलब होता है शुद्ध या फिर सरल। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इल्यूस्ट्रियस, इमिनेंट का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो थर्टी फोर्टी वन है, इसमें आपको फोर्टिट्यूड का मतलब बताना है। तो फोर्टिट्यूड का जो मतलब होता है ये होता है धैर्य, साहस या फिर हिम्मत। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा करेज, इसका करेक्ट हो जाएगा। फोर्टिट्यूड का राइट ऑप्शन हो जाएगा करेज, मतलब कि धैर्य या फिर साहस या फिर हिम्मत। और ऑप्शन दिया है, ऑप्शन ए में जो दिया है कंपोजर, कंपोजर का मतलब होता है मानसिक संतुलन। और ऑप्शन बी में जो दिया है कॉन्फिडेंस, मतलब कि आत्मविश्वासी। और ऑप्शन जो दिया है डी में प्रोड्यूस, मतलब कि उत्पाद। तो यहाँ पे जो है फोर्टिट्यूड का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये करेज, इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, सैनिटाइज। तो सैनिटाइज का आपने जो है नाम सुना होगा, जब इंडिया में कोविड आया था तो सब लोगों ने जो है अपने हाथों को सैनिटाइज किया होगा। तो आप लोग जो है हाथों को सैनिटाइज करते रहिएगा। तो यहाँ पे सैनिटाइज भी आ गया है, जिसका मतलब होता है अपने हाथों को जो है हम सैनिटाइज करते हैं, मतलब स्वच्छ करते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये इसका मतलब जो हो जाएगा स्वच्छ, सैनिटाइज का। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन इसका जो है ये बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डिसिन डिसइनफेक्ट, डिसइनफेक्ट का भी मतलब होता है स्वच्छ या फिर कीटाणु रहित। तो ये और ऑप्शन ए में जो दिया है प्लीजेंट, मतलब प्लीजेंट मतलब होता है सुखद। और ऑप्शन जो सी में दिया है पायस, पायस मतलब होता है धर्मनिष्ठ या फिर धार्मिक या फिर धार्मिक जिसको कहते हैं। और ऑप्शन जो डी में दिया है क्रेजी मतलब पागल। तो यहाँ पे सैनिटाइज का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा डिसइनफेक्ट, इसका करेक्ट हो जाएगा। अगले जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 43 है फेवरेट। तो फेवरेट मतलब होता है पसंदीदा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए, तो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा प्रेफर्ड। तो प्रेफर्ड का भी मतलब होता है पसंदीदा। तो इसका जो है फेवरेट का जो है प्रीफर्ड इसका करेक्ट हो जाएगा, प्रेफर्ड ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो दिया है बी में फोकस्ड, फोकस्ड मतलब होता है ध्यान केंद्रित। और ऑप्शन सी में जो दिया है प्लीज प्लीजरेबल, प्लीजरेबल मतलब होता है सुखद। और ऑप्शन डी में जो दिया है डिसलाइक्ड मतलब होता है नापसंद। ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 44 है, इसमें आपको नोविस का मतलब बताना है। तो नोविस का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, इसका मतलब पहले आपको पता होना चाहिए। नौसिखिया, इसका मतलब जो होता है नौसिखिया, तो यहाँ पे बिगनर इसका करेक्ट हो जाएगा। और ऑप्शन जो दिया है बी में वर्चुअस, वर्चुअस मतलब होता है धार्मिक। और ऑप्शन सी में जो दिया है ट्रेनर मतलब कि प्रशिक्ष जो है प्रशिक्षक जो होता है। और ऑप्शन डी में जो दिया है लर्नर मतलब सिखाने वाला। तो यहाँ पे जो है जो ऑप्शन जो क्वेश्चन नंबर जो 44 है नोविस मतलब जिसको नौसखिया कहते हैं, तो यहाँ पे बिगनर इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। क्वेश्चन नंबर 45 जो है एडवर्सरी। एडवर्सरी मतलब होता है कि विरोधी या फिर प्रतिद्वंदी। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ओपोनेंट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ओपोनेंट का भी मतलब होता है प्रतिद्वंदी या फिर विरोधी। और ऑप्शन जो ए में दिया है पॉवर्टी मतलब गरीबी, और ऑप्शन जो बी में दिया है कॉन्टेस्टेंट, कॉन्टेस्टेंट मतलब होता है प्रतियोगी, फिर जो चुनाव लड़ता है उसको कहते हैं। और इंट इंट्रूडर, इंट्रूडर मतलब क्या होता है? इंट्रूडर मतलब होता है जो बिना प्रवेश, जो बिना अधिकार के प्रवेश करने वाला जो व्यक्ति होता है, जो बिना अधिकार के प्रवेश करने वाला व्यक्ति को हम कहते हैं इंट्रूडर। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा एडवर्सरी का, जिसका मतलब होता है प्रतिद्वंदी या फिर विरोधी, तो यहाँ पे ओपोनेंट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46 डिसऑनर। तो डिसऑनर का मतलब होता है अपमान। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, आप लोग पहले सोच लीजिए, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। इनफेमी का मतलब होता है बदनामी और डिसऑनर का भी मतलब होता है अपमान या फिर बदनामी। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। ग्लोरी मतलब होता है वैभव, और ऑप्शन सी में जो दिया है अन अनकूथ, अनकूथ का मतलब जो होता है गवार, और ऑप्शन जो दिया है डी में विकिड, विकिड का मतलब होता है शैतान। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा डिसऑनर का ये हो जाएगा इनफेमी, ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47 जो है, इसमें आपको एरुडाइट का मतलब बताना है। तो एरुडाइट का मतलब जो होता है ये हो जाएगा क्या, विद्वान या फिर वैज्ञानिक। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा स्कॉलरली, तो स्कॉलरली इसका करेक्ट हो जाएगा, जिसका मतलब होता है वैज्ञानिक या फिर विद्वान। तो यहाँ पे जो एरुडाइट दिया था, एरुडाइट का जो synonyms हो जाएगा ये हो जाएगा स्कॉलरली, जिसका मतलब होता है विद्वान या फिर वैज्ञानिक। ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंडली मतलब अनुकूल, और माइजरली मतलब कि लालची, और ऑप्शन डी में दिया है लवली मतलब सुंदर। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 जो है आइडिया मतलब विचार। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन जो हो जाएगा यहाँ पे नोशन इसका करेक्ट हो जाएगा, इसका भी मतलब होता है विचार। और ऑप्शन जो ए में दिया है जो है कॉम्प्रीहेंशन, कॉम्प्रीहेंशन का मतलब होता है समझना। और ऑप्शन सी में जो दिया है इमोशन मतलब भावना, और ऑप्शन जो दिया है जिस्ट, जिस्ट मतलब होता है निष्कर्ष। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन जो हो जाएगा नोशन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा आइडिया का। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 49 है, इसमें आपको टेक्स आफ्टर का मतलब बताना है। तो टेक्स आफ्टर मतलब होता है सदृश होना, सदृश होना। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा रिजेम्बल्स यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, इसका भी मतलब होता है सदृश होना। और ऑप्शन डी में दिया है इमिटेट्स मतलब कि नकल करना या फिर टू कॉपी। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा टेक्स आफ्टर का रिजेम्बल्स यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, इस वीडियो का लास्ट, इल फेवर्ड। तो इसमें आपको इल फेवर्ड का मतलब बताना है। तो इल फेवर्ड का मतलब होता है बदकिस्मत। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा यहाँ पे अनलकी इसका करेक्ट हो जाएगा, अनलकी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा इल फेवर्ड का। इल फेवर्ड मतलब होता है बदकिस्मत, तो अनलकी का भी मतलब होता है बदकिस्मत। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। और वीक इन हेल्थ मतलब होता है कि ऑप्शन जो बी में दिया है इसका मतलब होता है स्वास्थ्य में कमज़ोर। और ऑप्शन जो दिया है शॉर्ट टेम्पर्ड, शॉर्ट टेम्पर्ड मतलब होता है कि चिड़चिड़ा। और ऑप्शन जो डी, डी में दिया है अगली मतलब कुरूप। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इल फेवर्ड का ये हो जाएगा अनलकी, ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा, जिसका हिंदी में मतलब होता है बदकिस्मत। और अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51 जो है आप लोगों के लिए होमवर्क है, आप लोगों को जो है इसका आंसर जरूर बताना है कमेंट बॉक्स में, इसका synonyms क्या होगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने जो है 50 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप लोगों ने 50 में से कितना स्कोर किया है। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।